आदाब दोस्तों, मैं हूं Shahzad Alam Barni, आप देख रहे हैं The Barni Show. आज हम अपने शो में जो मुद्दा लेकर के आए हैं वो मुद्दा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का एक बयान है, जिसमें उन्होंने देश में आ रही आर्थिक मंदी को लेकर के भारत पर राज कर चुके Mughal लोगों को ही जिम्मेदार बता दिया। आज हम इस पर चर्चा करेंगे कि योगी आदित्यनाथ ने जो जो कहा वो कितना सच है और कितना झूठ है, कितने सही हैं योगी आदित्यनाथ के आंकड़े, और क्या वाकई में सिर्फ इसलिए योगी आदित्यनाथ ने मुग़लों को जोड़ा है क्योंकि हिंदुस्तान की एक बड़ी आबादी को मुग़लों से जोड़ करके देखा जाता है, तो कहीं ना कहीं इसके पीछे भी क्या एक राजनीतिक मंशा छिपी हुई है कि देश में आर्थिक मंदी जो आज के टाइम में है उस मंदी के लिए सोलहवीं सदी के जो शासक थे उनको जिम्मेदार ठहराया जाए, या सिर्फ ये इसलिए किया जा रहा है क्योंकि एक समुदाय विशेष को टारगेट करना होता है, इसलिए जो है आज की आर्थिक मंदी को मुग़लों के जिम्मे जोड़ा जा रहा है। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे। योगी आदित्यनाथ ने अपने बयान में कहा कि मुग़लों से पहले विश्व जीडीपी में भारत की भागीदारी छत्तीस प्रतिशत थी। अंग्रेजों ने जब भारत पर शासन किया तो ये बीस परसेंट से शुरू हुई थी, मतलब जब मुग़लों के बाद अंग्रेजों के पास शासन आया और उसके बाद अंग्रेज़ों ने चार प्रतिशत जीडीपी को बढ़ाया। जो जीडीपी की जो आ, हमारी हिस्सेदारी थी पूरे हिंदू पूरी दुनिया की जो जीडीपी थी उसमें हिस्सेदारी जो थी उसको चार प्रतिशत बढ़ाया अंग्रेज़ों ने। ये योगी आदित्यनाथ ने कहा। आइए आपको पहले उनका बयान दिखा देते हैं, फिर उसके बाद चर्चा करेंगे कि डेटा क्या कहता है और जो वर्ल्ड फेम ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनका डेटा क्या कहता है और जो आज के मौजूदा हालात हैं उनका डेटा क्या कहता है। हालांकि राजनीति इस पर हो रही है। असदुद्दीन ओवैसी का कहना है कि भारत की अर्थव्यवस्था औरंगजेब के शासन में सबसे बेहतर रही, मजबूत हुई, लेकिन योगी आदित्यनाथ कुछ और कह रहे हैं। पहले योगी आदित्यनाथ को सुनिए, फिर उसके बाद चर्चा करेंगे।
मुग़लों के हमले के पहले पूरी दुनिया के अंदर जिसे आप हिंदू इकोनॉमिक फोरम के रूप में संबोधित कर रहे हैं, यह ताकत दुनिया की कुल ताकत की, कुल आर्थिक ताकत की एक तिहाई से अधिक हिस्से की भागीदार थी और इसका योगदान दुनिया के अंदर छत्तीस फीसदी से अधिक था। मुग़लों के बाद अंग्रेजों, उनके पतन और अंग्रेजों के आगमन तक यह घटकर के बीस फीसदी तक आया। और जो लोग अंग्रेजों को भी बहुत महान मानते हैं, उन्होंने भारत की इस ताकत को कहां पहुंचाया था? केवल चार प्रतिशत तक पहुंचा दिया था।
तो ये थे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, जिन्होंने आज की अर्थव्यवस्था को, आज की मंदी को मुग़लों के सर फोड़ दिया। लेकिन डेटा क्या कहता है इसको लेकर के थोड़ी सी चर्चा इस पर भी होनी चाहिए। दरअसल वर्ल्ड फेम एक ऑर्गेनाइजेशन है जो दुनिया भर के असेसमेंट करती है डेटाज का। इसका नाम है अबरदीन एसेट मैनेजमेंट। ये एक कंपनी है, वर्ल्ड फेम ऑर्गेनाइजेशन है, जो दुनिया भर के डेटाज को रखती है अपने पास कि किसका कितना डेटा था। उसका काम ही एसेट्स मैनेजमेंट का है मेनली। इसको लेकर के उसका एक डेटा हमारे सामने है जिसमें इंडिया का वो शेयर बताया गया है सन 1000 से लेकर के और अब तक का कि वो इंडिया का दुनिया भर की जीडीपी में कितना प्रतिशत शेयर रहा। इसको लेकर के अभी हम चर्चा करेंगे। अगर हम इस चार्ट को देखेंगे, आप जो डेटा अबरदीन एसेट मैनेजमेंट का दिया हुआ है, तो सन 1000 जब था उसमें भारत का हिस्सा दुनिया भर की जीडीपी में 28.9% हुआ करता था 1000 में, जब मुगलों के शासन से पहले की बात है। 1700 में एक और नया डेटा जो है इन्होंने दिया है जिसमें कहा है कि उन 1700 जो सन 1700 था, जो Mughal शासन भी कहलाता है, पंद्रह सौ चौवन के बाद से शुरू हुआ, उसके बाद 200 साल Mughal शासन की जो बात की जाती है, जिसमें भारत की जीडीपी का जो हिस्सेदारी थी दुनिया की जीडीपी में वो 24.4% पर आ गई। उसके बाद 1820 का एक डेटा है, जब Mughal शासन खत्म हो गया और अंग्रेजों का राज चल रहा था, तो भारत की जीडीपी 16.1% पर आ गई दुनिया की जीडीपी में हिस्सेदारी को लेकर के। मतलब Mughal दौर से निकलने के बाद जब अंग्रेज शासन आया तो जीडीपी में 8% की हिस्सेदारी की गिरावट आई। ओवरऑल जीडीपी जो वर्ल्ड जीडीपी है उसमें भारत की हिस्सेदारी की 8% कमी आई। लेकिन 1950 में ये घट करके बिल्कुल 4.2 पर पहुंच जाती है, 4.2 पर, और ये आज़ादी का दौर था। हालांकि आज़ादी के दौर को आप इसको थोड़ा अलग भी कर सकते हैं, क्योंकि जो Mughal साम्राज्य था उसमें काफ़ी कुछ आता था जो भारत से ऊपर के हिस्से थे, जिसमें पाकिस्तान भी था, उसके ऊपर अफगान एरिया था। तो उस समय का जो भारत हुआ करता था Mughal भारत, वो बड़ा भारत हुआ करता था, इसलिए शायद हिस्सेदारी ज़्यादा थी। लेकिन जब आज़ाद भारत हुआ तो हिस्सेदारी 4.2% पे पहुंच गई ओवरऑल जीडीपी जो दुनिया की है उसमें भारत की हिस्सेदारी। अगर हम उसको छोड़ दें, उसके बाद कई सारे शासन ऐसे आए जब जीडीपी बेहतर हुई, यहाँ तक कि अटल बिहारी वाजपेयी के राज में भी जीडीपी बेहतर हुई। लेकिन आज के दौर में अगर हम जीडीपी ग्रोथ की बात करें तो हमारे सामने दो बड़ी सरकारें नजर आती हैं। एक कांग्रेस का मनमोहन सिंह का राज जो 2004 से लेकर के 2014 तक चला, यूपीए 1 और यूपीए 2। दूसरा राज होता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का, जो 2014 के बाद यानी कि 2015 से जब उन्होंने कमाल संभाली है उसके बाद से लेकर के और अब 2019 का उनका दूसरा शासन शुरू हो गया है। इसको लेकर के अगर हम बात करें तो जब मनमोहन सिंह की सरकार चल रही थी और यूपीए 2 की शुरुआत हुई 2010 में, तब भारत की जीडीपी 10.26% थी, जो जीडीपी ग्रोथ रेट है। अब ग्रोथ रेट की बात करते हैं हम, पहले हम जीडीपी की हिस्सेदारी की बात कर रहे थे।
लेकिन जब 2015 में ये जिम्मेदारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के पास आई तो उस समय भारत की जीडीपी का जो ग्रोथ रेट था वो 8.01% हुआ करता था, लेकिन तब से लगातार लगातार घटता ही जा रहा है। और अब जो लेटेस्ट जीडीपी का जो ग्रोथ रेट आया वो 5% पे आया, जो 2019 की पहली तिमाही का जीडीपी आया। अब सवाल ये बनता है कि जब मनमोहन सिंह के टाइम में जीडीपी ग्रोथ रेट बढ़ सकती है तो फिर मोदी राज में जब अर्थव्यवस्था नीचे जाती है तो उसके लिए मुग़लों को जिम्मेदार क्यों ठहराया जाता है? क्या सिर्फ इसलिए जिम्मेदार ठहराया जा रहा है क्योंकि उस पर एक राजनीतिक रोटी सेकने का मौका मिलता है, एक समुदाय विशेष को मुग़लों से जोड़कर उसके खिलाफ फिर से नफरत फैलाने का मौका मिलता है, या फिर वाकई में योगी जी को थोड़ा सा पढ़ना चाहिए? आप लोग अपनी राय ज़रूर बताइए। वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स है, उस कमेंट बॉक्स में जाएं और जाकर के अपनी राय हमें ज़रूर बताएं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि इस प्रोग्राम को शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप हमें सोशल मीडिया पर यानी कि इंस्टा, Twitter और Facebook पर फॉलो करने के लिए वीडियो के नीचे जो लिंक्स दिए हुए हैं उन लिंक्स पर जाकर के आप हमें सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।